हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं शेयर करूँगी आप लोग के साथ में जो हमारे रोज़ के प्लांट हैं, उनके ऊपर जो बेसल सूट आ रहे हैं या फिर नहीं आ रहे हैं, आपके पौधे सूख रहे हैं, पत्तियाँ पीली पड़ रही हैं और उनमें इस तरीके से टेढ़े मेढ़े स्टेम्स निकल रहे हैं या कलियाँ टेढ़ी मेढ़ी आ रही हैं तो उनका रीज़न क्या है और हमें उनके साथ क्या क्या करनी है, सारे टिप्स आज मैं इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा, तभी आप लोग को पता चलेगा कि आ, क्या करना है हमें अपने रोज़ प्लांट के ऊपर, मिट्टी में क्या देना है और पत्तियों और स्टेम्स के लिए हमें क्या देना है ताकि अच्छे से ग्रोथ कर सकें, इनसे हम ढेरों कलियाँ, बेसल सूट और फ्लावरिंग ले सकें। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब तो ज़रूर करिएगा। साथ में बेल आइकन भी प्रेस करना ताकि जब मैं ऐसे वीडियो आप लोग के साथ में शेयर करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। जैसे कि फ्रेंड्स आपको पता है अभी विंटर सीज़न जाने वाला है और आने वाला है स्प्रिंग सीज़न, यानी कि आने वाली है बसंत। तो आप लोगों को पता ही होगा विंटर सीज़न जो होता है सारे प्लांट के लिए बहुत ही प्रॉब्लम क्रिएट करता है, चाहे वो विंटर प्लांट हो, चाहे वो सीजनल हो या फिर परमानेंट प्लांट हो, ऑर्नामेंटल प्लांट हो, सारे के लिए जो विंटर सीज़न होता है थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो हमें वही चीज़ें करनी है। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं बता दूँ क्या करना है। प्लांट में अगर पत्तियाँ इस तरीके से सूख रही हैं, फ्लावर आ रहे हैं टेढ़े मेढ़े, तो अगर आप प्रून करना चाहते हैं तो आप प्रून कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक फ्लावर मेरा खिला हुआ था, कलियाँ टेढ़ी मेढ़ी जा रही थी। रीज़न ये होता है इनमें कैल्शियम की कमी हो जाती है, जैसे स्टेम्स या कलियाँ हैं टेढ़ी मेढ़ी आती हैं। तो जो इस तरीके से स्टेम अगर आप चाहें तो प्रून कर सकते हैं, सूखी स्टिक सो इस तरीके से क्या होता है ना, कोहरा गिरता है जो उस पर पाले गिरते हैं ना, इनमें फंगस लग जाते हैं। ये भी रीज़न होता है इनके सूखने का। तो अगर हो सके तो आप अपने प्लांट को अभी जहाँ पर फ़िलहाल धूप निकलने लगी है, बट कोहरा अगर रात में गिरता है, ओस गिरती है तो हमारे प्लांट के लिए प्रॉब्लम हो जाती है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स सकर जो होती है ना, जंगली जो गुलाब होते हैं उन पे भी प्रॉब्लम आ जाती है। जो हमारा प्लांट होता है ख़ास करके वो ग्राफ्टेड ही होता है, तो जिस पे ग्राफ्ट किया जाता है उनकी ग्रोथ ज़्यादा हो जाती है, तो आप उन्हें कट करके ज़रूर निकाल दें। एक यहाँ पे भी है। तो मेरे पास जितने भी सारे ग्राफ्टेड ही वाले इंग्लिश रोज़ हो या हाइब्रिड रोज़ हो, सारे मेरे पास मतलब वैरायटी के हैं। बटन रोज़ है वो नहीं होता है ग्राफ्टेड, और तो वो चीज़ ज़रूर रिमूव कर देना है। यहाँ पर जो तीसरी बात आती है कि हमें अपने प्लांट की गुड़ाई भी कर देनी है। अगर हम गुड़ाई नहीं करेंगे तो इस तरीके से मिट्टी हो जाती है फ्रेंड्स सख्त, और मिट्टी अगर सख्त होगी तो हम अपने प्लांट को अच्छे से उनको ऑक्सीजन नहीं दे पाते हैं, या कोई फर्टिलाइज़र वगैरह देते हैं, खाद देते हैं तो उनकी जड़ों तक नहीं पहुंचती है। तो हमें गुड़ाई हर पंद्रह दिन में कर देनी है।
ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखें। पानी का भी हमें ध्यान रखना होता है कि अगर हम पानी दे रहे हैं उनको या नहीं भी दे रहे हैं, पानी अगर ज़्यादा हो जाता है तब भी दिक्कत आ जाती है, कम हो जाएगा तब भी प्रॉब्लम हो जाती है, पौधे सूखने लगते हैं। तो ये चीज़ ज़रूरी है, पानी का भी हमें विशेष ध्यान देना होता है। तो यहाँ पे मेरे पास पाँच या छः गुलाब के पौधे हैं। सब पौधों की मैं अच्छे से गुड़ाई कर दूँगी। दो तीन पौधों की तो मैंने ऑलरेडी कर ही रखी थी, बट आप बाकी जो है उनमें भी मैं अच्छे से कर देती हूँ। और देखिए ये वाली कुछ ज़्यादा ही सख्त हो गई है, उसमें घास वगैरह भी उगाती हैं तो उनको भी हमें रिमूव कर देना होता है ताकि इनको अच्छे से कुछ भी चीज़ें दे दे तो उनको उसका पोषण मिल सके। पत्तियाँ जो ड्राई लीव्स होती हैं फ्रेंड्स, उनको भी हटाना ज़रूरी हो जाता है। ये भी पौधे से एनर्जी लेती रहती हैं। अब आती हैं इनको हमें क्या खाद देना है, क्या न्यूट्रिएंट्स देना है। तो यहाँ पे मैं मिक्स फर्टिलाइज़र जो मैंने अक्सर मैं अपने पौधों में डालती रहती हूँ, शेयर भी करती रहती हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी निकाली हुई है, इसमें फ्रेंड्स डीएपी है, नीम खली है और बोन मील है और इसमें वर्मी कंपोस्ट सारी चीज़ें इसमें ऐड है। और यहाँ पे मैंने अलग से बोन मील लिया हुआ है। जैसे कि मैंने बताया टहनियाँ टेढ़ी मेढ़ी आती, कलियाँ भी अस्वस्थ रहती हैं तो उसमें कैल्शियम की कमी होती है। तो कैल्शियम का पूरक जो होता है बोन मील होता है, आप लोगों को पता ही होना चाहिए। बोन मील में कैल्शियम मात्रा पाई जाती है, यानी कि हड्डियों का जो चूरा होता है वो। तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके मैं सारे चीज़ को देती हूँ। फ्रेंड्स अगर आप हड्डियों का चूरा नहीं देते हैं, आपके पास अवेलेबल नहीं है, तो आप एक सेल्स भी दे सकते हैं, वो भी नहीं है तो जो चौक आती है, लिखने वाली चौक आप लोग जानते होंगे, या चूना जो आता है, उन एक लीटर पानी में एक चम्मच चूना है या फिर चौक है, उनमें घोल कर अगर देते हैं तो वो बहुत ही अच्छा कारगर माना जाता है। क्योंकि हमारे कुछ ऐसे गार्डनर फ्रेंड्स हैं जो कि बोन मिल से दूर रहना चाहेंगे, तो सबसे अच्छा स्रोत है चूना है या फिर चौक दे सकते हैं अपने गुलाब के पौधों को लिक्विड में या फिर उनको पाउडर फॉर्म में भी दे सकते हैं ये चीज़ें। तो यहाँ पे मैंने आ, मिला के नहीं दिया फ्रेंड्स, क्योंकि आ, मैं एक हाथ से कैमरा एक हाथ से इस तरीके से दिखा रही हूँ, थोड़ा सा इशू हो रहा था, बट मैं मिट्टी में मिला के दिखा दूँगी। आप अगर नहीं मिलाते तो कोई भी इशू नहीं है। मैं क्वांटिटी बता दूँ कितना आपको देना है। आपका अगर गमला फ्रेंड्स दस इंच का या बारह इंच का है तो उसमें आप दो बड़े चम्मच बोन मील और दो बड़े चम्मच आप ये मिक्स फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। मिक्स फर्टिलाइज़र नहीं है तो आप गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट दो चम्मच के बराबर दे सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको पता होना चाहिए जो हमारा गुलाब का पौधा होता है वो कंपोस्ट को ज़्यादा पसंद करता है। अगर आप कंपोस्ट और किसी भी चीज़ की बनी हुई कंपोस्ट, अक्सर आप लोगों ने देखा होगा जो हमारे गार्डन फ्रेंड्स है वो टी कंपोस्ट बना के डालते हैं, यानी जो यूज हुई चाय पत्ती होती है उनको अगर देते हैं तो आपका गुलाब का पौधा जो होता है फूलों से भरा रहेगा, तो उनको भी आप दे सकते हैं। तो इस तरीके से मैं थोड़ा थोड़ा सा सारे में ऐड करके दी हूँ, आप भी दे सकते हैं। और पानी में जिस गमले में पानी नहीं है उनमें भी पानी में दे रही हूँ, जिसमें है उसमें नहीं देना है। मिट्टी चेक करके आप पानी दीजिएगा। अगर मिट्टी सख्त है तो पानी ज़रूर दीजिएगा, अगर मिट्टी में आपके नमी है तो पानी आप अवॉइड करिएगा। अगर आपको लग रहा है कि हाँ पानी ज़्यादा है तो आप मिट्टी की गुड़ाई करके आप उन्हें धूप में रख दीजिए या कोई फंजीसाइड पाउडर डाल दीजिए, फिर आपका प्लांट सेफ रहेगा। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो हमारे गुलाब पौधे के ऊपर हमें क्या-क्या करना है। अगर वीडियो ज़रा से भी आप लोगों को हेल्पफुल लगी हो, अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे न्यू हो तो चैनल को मेरे सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं दोस्तों आप लोगों के साथ में नई वीडियो नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Happy gardening.